अलो गाइस गुड मॉर्निंग वेलकम डू मैं न्यू व्लोग तो आज तो मॉर्निंग में ही दुरूवी ने देखो कितना अच्छा गर सफाई कर दी है दिखिए यह रूम आज साफ हो गया है और दुरूवी ने रूम सफाई की और मैंने घर का सारा काम कर दिया दोनों इने में साथ में मिलके सारा काम फिनिश किया है आज तो मैंने रहें मेरे व्लोग में यह के पापा चौक पर जा रहे है जसी क्रस्टना जेश्री महताल है कि ना मीडिया रूम जाना है एक साधी में तो बहुत मच आएगा गाउं में साधी है तो कल जाएंगे साधी में चुटिया तो मीर भाई तो भी सो रहे है आपी तो समर चल रहा है तो बार तो इतनी दूप है और है दोनों आपब उठे है दस बजे इनका चाइना अब बाकी है और अपी पताने कब सब घ्रार गायों और अब ही देखो आंब ऑची की प्रसादी ना More he को भी हम यहिए को मुझे को मैंने कर गाए । देखें दो तो भी कर दीा तो भी काना काने बैट करें हैं यह ल्गिबंडे की अरो यहां प्याज के साथ कह लेते सब हो घुड़!!!!!!!! द्रूवी अभी काम सब कर दिया है देखो गर की सफाय और खाना खाने बैठ गई है वहरन मुवीज देखो वहरन मुवीज चल रही है और ये खुद वहरन बन रहा है पिशाम होने वाली है और साम की रसुमें क्या बन रहा है चलिए आपको दिखाते हूं आज बने छे दाल जीरू पावडर आने आजोव जीरू एक चमची आने हवे उपर थी आपने ओईलेट करेशू तो बे मुट्टा चमचा ओईलेट करेने तेनों लोट मादी लेए तो देखे दाल बाटे के लिए अभी दाल भीगो दी है मैंने उड़त की धाल उड़त की दाल मोग दाल और चने की दाल और उसमें तूवर की दाल सब दाल ले लिए और अभी पीखो के रगती है ताकि जदी हो जाए और यहां पे दाल बाटी का अर्टा भी रेडी हो चुका है देखिये और यहां पर यहां पर बाट्टी का सुटिंग चल रहा है मेरी जैसे चैनल में रखने के लिए सुट कर रही हूं वीडियो भी तो मैंने पानी गरम होने के लिए रब दिया है देखिए और यहां बाटिया भी रेडी करके पानी में एड करेंगे बाफला बाटी बना रही हुँ मैं अपी तो देखिए अभी यह बाटिया गड ली है ऐसे देखो इसकी फूल रेसेपी मेरी रेसेपी चैनल गुजरा दिव के दोहर एक तरफ गयस्ट आ गए तो अफी चाय भी रखी एक साइड में और यहां पर बाफला बाटी रेडी हो रही है है शाय रेडी हो चुकी है वि अ आपके लिए दादा के पास इसी में बैठे के लिए यहां पर बाटी रेडी हो तब तक यहां पर दाल बाफने के लिए रख देते हैं दाल में ओईल और नमक एड कर देंगे अपी देख सकते हो बाटी उपर आ रही है थोड़ी थोड़ी जब उबलेगा पानी तब पूरी बाटी उपर आ जाएगी और यहां पर दाल भी हो रही है हमारी देखिए तीन टाइप की प्याज मैंने कट कर ली है यह है लाल चतनी मना आएगे न उसके लिए यह दाल में अट करने के लिए और एक खाने के लिए देखिए हमारा बाफला रेडी हो चुका है और पानी देख सकते हैं बिलकुल चिपकी नहीं है अच्छी तरह से बाफला रेडी हो गया है इसे अभी तोड़ना है तो बने रहे हैं मेरे वीडियो अब देखों चतनी के लिए सब तयारिया हो गए है चतनी भी बनेगी और तीन टाइप की प्यास भी काट लिए मैंने अब देखिए अभी चतनी का वीडियो सुट हो रहा है इस तरह सुटिंग करते हम लोग देखिए इसे जितना भी जूम करना हो कर लेते हैं वीडियो को और यहां पर सब इंग्रिलियंस पर एड़ी रखना पड़ता है तो एक तरफ दाल उबर रही है और एक तरफ मैं चतनी का वीडियो सुट कर रही हूँ देखे चतनी का भी वीडियो सुट हो रहा है और वह आपको दिखाती हूँ यह बेग्ट्राउण पीम है हमें जितना भी जून करना हो हम सब सकते हैं तो देखिए मेरी चतनी रैडी है जो मेरे घर में सब कोई पसंग करता है यह चतनी दाल बाटी में और अपी सुटिंग भी हो गया है मेरा इतनी गर्मी में सुटिंग चल रहा है पंखा तो बंद रखना पड़ता है और अभी देखिए दाल का वीडियो उतर रहा है चतनी तो उतर गया अभी दाल लुक वगारेंगे और चिल्ले बाटिया वापने की है तर्णे की है तो देखिए ऐसे हम लोग सुटिंग करते है अर्याद रूवी तो बतन गीस रही है और वहां देखिए मीर के पापा भी आगया भी अधिया अधिया निकल दिया है देखिए और मैं अभी खाना साव कर रही हूं सबको और एक तरफ बाटिया भी देखिए अधियो रही है तो देखिए तली जा रही है अभी बाटि तो देखिए अधिया निकल बाटिया तो रेडी हो रही है यहां पे खुछ बाटिया रेडी हो गई है तो सब को खाना खिलाने पिठा दिया है लीजी गरम पी सब खाना खाने बैठ गए क्यों बन्यू मेर्ट बन्यू मस्ता बन्यू मस्ता बन्यू मस्ता और मैं यहां पे बैठ जाओंगी मेरी बटर मिल्क अब ही तो बाटिया हो रही है देखके लास्ट में बैठ हूंगे दाल बाटि रेड़ी थेए गई शे तामें जुए शको शो दाल बाटि परफेक्ट ते चली ने बदा जमवा पन बैसी के आशी आने उपन बदा नी जोड़े बैसी गई शू चालो तमारे पन तेस्टी दाल बाटि खावी होए तो आत्तो गर्मी बहुत है चलिए तो अप चलिए सबी को अगर हमारा व्लोग अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना थेंक्स और वाचिंग मैं व्लोग बाई